Dosto Aaj is video me main आप लोगों को magnet panel के बारे में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा और जितना सारा फ्रेंड magnet panel के ऊपर क्वेश्चन पूछे हैं सारा क्वेश्चन का भी आंसर दूंगा। तो दोस्तों अभी जो ISC कंपनी का magnet panel है, ISC कंपनी का magnet panel में काम कीजिएगा तो जो मैं सर्किट डायग्राम बना के रखा हूँ यही आपको सेम टू सेम देखने के लिए मिलेगा। इससे पहले दोस्तों मैं magnet panel का वीडियो बनाया था, देखिएगा पार्ट वन, पार्ट वन में ही आपको बहुत सारा चेकिंग बताया था कि ट्रांसफार्मर का चेकिंग, उसके बाद जो फ्यूज वगैरह रहता है इसका चेकिंग, डायोड का चेकिंग, ये सब चीज़ ऑलरेडी मैं आप लोगों को बताया हूँ। लेकिन अगर उस वीडियो को देखे नहीं है तो ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि अभी के डेट में ये जो 2022 चल रहा है इसमें जो आपका मॉड्यूलर रेक्टिफायर डायोड रहता है यही सब चीज़ आपको देखने के लिए मिलेगा। अभी जैसे बहुत सा फ्रेंड हमसे ये भी पूछा है कि पहले हम लोगों को डायोड का चेकिंग के बारे में बता दीजिएगा, इसके ऊपर बहुत सारा हम लोगों को डाउट है। तो पहले दोस्तों एक नंबर पॉइंट में मैं आप लोगों को डायोड का चेकिंग के बारे में ही बताऊंगा। तो डायोड को जब आप चेक कीजिएगा तब आपको पहले क्या जानना है कि आप कौन सा डायोड चेक कर रहे हैं ना, पावर रेक्टिफायर डायोड आप चेक कर रहे हैं। इसके लिए जो आपका मल्टीमीटर है, मल्टीमीटर में जो डायोड का सिंबल दिया हुआ है इसमें आपको सेट करना है। सेट करने के बाद मल्टीमीटर में आपका दो गो लीड है, एक आपका V और ओम्स लिखा हुआ रहता है, एक आपका कॉमन लिखा हुआ रहता है। तो ये जो हमारा मल्टीमीटर का दोनों लीड है इस पर मैं नंबर दे दिया हूँ, एक नंबर दो नंबर, एक नंबर दो नंबर दे के समझाएंगे, एकदम क्लीन समझ में आएगा, कुछ भी डाउट नहीं रहेगा। तो मल्टीमीटर का जो दोनों लीड है, दोनों लीड को आपको लगाना है। एक नंबर लीड दो नंबर लीड लगा दिए, जो डायोड है डायोड का दोनों तरफ, डायोड में देखिएगा एक तरफ आपका थोड़ा पूंछ निकला हुआ रहता है और दूसरा तरफ आपका थ्रेड बना हुआ रहता है, ठीक है। और अगर इस पे भी कुछ डाउट रहता है तो जो जो मैं इमेज का फोटो डाल के समझाता हूँ वो देख के भी आप क्लीन समझ सकते हैं। तो इसमें आप लगा दिए, लगाने के बाद आपको देखना है कि कितना वैल्यू बता रहा है। ज़्यादातर देखिएगा जब आप चेक कीजिएगा तो 633 या 533 या 433 इसी टाइप से अगर आपका बता रहा है। मान लीजिए कि एक डायोड में तो आप चेक नहीं कीजिएगा, छः गो डायोड है, छः गो डायोड में ही आपको चेक करना है, ठीक है। तो पहले एक डायोड को आप ठीक से समझ लीजिएगा तो बाकी छः गो क्या छः हज़ार डायोड भी चेक करने में कुछ दिक्कत नहीं होगा। तो जब आप मल्टीमीटर को लीड को एक नंबर दो नंबर लगा दिए हैं, लगाने के बाद आपका वैल्यू बता रहा है तो आपको क्या करना है, मल्टीमीटर को लीड को आपको पलटी करना है, फिर दो नंबर और एक नंबर, मतलब मल्टीमीटर का लीड आपको चेंज करके भी चेक करना है कितना बता रहा है। अगर दूसरा तरफ भी आपका सौ तैंतीस या पाँच सौ तैंतीस या चार सौ तैंतीस बता रहा है तो आपको समझना है कि ये डायोड हमारा ख़राब हो गया है। अगर दूसरा तरफ हमारा कुछ भी नहीं बता रहा है तब आपको समझना है कि ये हमारा डायोड सही है। अभी और एक चेकिंग होता है क्वांटिन्यूटी का चेकिंग, कि क्वांटिन्यूटी में चेक करके भी हम डायोड को कन्फर्म किस तरह से करेंगे। तो क्वांटिन्यूटी में चेक करने के लिए पहले आपको मल्टीमीटर को क्वांटिन्यूटी में सेट करना है और मल्टीमीटर का जो दोनों लीड है, एक नंबर और दो नंबर लीड पहले एक बार लगाना है और देखना है कि हमारा साउंड मल्टीमीटर में बज रहा है या नहीं बज रहा है। तो अगर मान लीजिएगा आपका साउंड बज रहा है, उसके बाद क्या करना है, मल्टीमीटर का दोनों लीड आपको पलटी करना है, फिर दो नंबर और एक नंबर लगाना है और देखना है कि हमारा साउंड बज रहा है या नहीं बज रहा है। अगर आपका दोनों तरफ साउंड आ रहा है और क्वांटिन्यूटी बता रहा है तो आपको समझना है कि हमारा जो डायोड है, डायोड आपका ख़राब हो गया है। और अगर आपका एक तरफ क्वांटिन्यूटी बता रहा है, एक तरफ आपका बिल्कुल भी नहीं बता रहा है, तब आपको समझना है कि ये जो डायोड है हमारा सही है। तो दोस्तों मल्टीमीटर में दोनों जो चेकिंग होता है वो आपको पता चल गया। अभी दोस्तों दो नंबर चेकिंग के बारे में बताऊंगा, क्योंकि जितना सारा डाउट है आज इस वीडियो को देखने के बाद आपके अंदर में बिल्कुल भी कुछ डाउट नहीं रहेगा। तो जो हम लोगों को 230 वोल्ट का मॉड्यूलर रेक्टिफायर ब्रिज है, इसको आपको चेक किस तरह करना है, तो इसके लिए दोस्तों हम लोगों को सिर्फ दो गो चेकिंग करना है। एक चेकिंग है हमारा एसी वोल्ट का और दूसरा चेकिंग है हमारा डीसी वोल्ट का। तो ये जो 230 वोल्ट है ये हमारा इनपुट है और जो आपको मॉड्यूलर चेक कर रहे हैं इस पे भी आपको देखना है कौन हमारा इनपुट है और कौन हमारा आउटपुट है। और इनपुट में इस जगह में जो आप सप्लाई दे रहे हैं तो मल्टीमीटर में जो दोनों लीड है वो मल्टीमीटर का दोनों लीड एक इसमें लगाना है, एक आपको इसमें लगाना है और मल्टीमीटर को आपको एसी वोल्ट में सेटिंग करना है और देखना है कि 230 वोल्ट हमारा आ रहा है या नहीं आ रहा है। इस जगह में अगर आपका 230 वोल्ट आ रहा है और आने के बाद इस जगह में जो आपका पॉजिटिव और नेगेटिव है इस पर आपको मल्टीमीटर में चेक करना है। उस टाइम आपको क्या चेकिंग करना है, डीसी वोल्टेज। डीसी वोल्टेज में मल्टीमीटर को सेटिंग करना है और सेटिंग करने के बाद देखना है कितना वोल्ट हमारा बता रहा है। ठीक है, ज़्यादातर इस जगह में आप 230 वोल्ट दे रहे हैं और डीसी वोल्ट का हम लोग कैलकुलेशन किस तरह करते हैं इसके ऊपर भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बताया हूँ। डीसी वोल्ट का चेकिंग के लिए हम लोगों को रूट टू का मान दे के करना पड़ता है और रूट टू का जो मान होता है ये हमारा कितना होता है 1.4142। यही दे के कैलकुलेशन करके आपको चेक करना है डीसी वोल्ट हमारा कितना मिल रहा है।
तो इस जगह में अगर आपका डीसी वोल्ट ठीक मिल रहा है तब आपको समझना है यह हमारा जो मॉड्यूलर है ये हमारा ठीक है। और अगर इस जगह में आपका डीसी वोल्टेज नहीं मिल रहा है तब आपको समझना है कि ये जो हमारा पावर रेक्टिफायर जो डायोड वाला मॉड्यूलर है ये बिल्कुल भी ख़राब हो गया है। इसको छोड़ के आपका दूसरा कोई चेकिंग नहीं है। और एक चेकिंग होता है बाल फोल्डर से, तो बाल फोल्डर से मैं बोलूँगा बिल्कुल भी नहीं करना है। कभी-कभी क्या होता है, ये जो अंदर में डायोड लिक्विड डायोड डला हुआ रहता है, मतलब इसके अंदर अगर आप तोड़ के देखिएगा तो देखिएगा टोटली लिक्विड रहता है, और तोड़ने के बाद आपको डायोड वगैरह कुछ भी नहीं मिलेगा। ऑलरेडी मैं तोड़ के देख लिया हूँ, ठीक है। अभी तीन नंबर पॉइंट में आ जाता है कि जो हमारा 415 वोल्ट वाला डायोड है इसको हमको चेक किस तरह से करना है। तो पहले वही चेकिंग है जो आपका मल्टीमीटर का सेटिंग है डायोड में, एकदम सेम टू सेम जो मैं एक नंबर में बोला हूँ वही सेम टू सेम चेकिंग है। लेकिन जब आप ये जो डायोड को चेक कर रहे हैं उस टाइम अगर कोई कारण से magnet panel में आपका एक डायोड खराब हो गया है तो उस टाइम आपको देखना है कि हमारा नेगेटिव साइड का तीन डायोड खराब है या पॉजिटिव साइड का तीन डायोड खराब है। जब आपका नेगेटिव साइड का खराब होगा तो आपको नेगेटिव साइड का तीनों डायोड एकदम अच्छा से चेक करना है, और अगर आपका पॉजिटिव साइड का ख़राब है तो पॉजिटिव साइड का डायोड को तीनों को अच्छा से चेक करना है। और चेकिंग जो मैं एक नंबर पॉइंट में बताया हूँ एकदम सेम टू सेम वही करना है। और क्या दिक्कत होता है देखिएगा, जितना सारा आपका पुराना पैनल रहता था उसमें क्या होता था कि अगर नेगेटिव साइड का एक डायोड ख़राब हो गया है तो उसके साथ आपका बाकी जो दो गो डायोड है ये भी आपका ख़राब हो जाता था, या ज़्यादातर आपका पॉजिटिव साइड का ही डायोड देखिएगा तीनों एक साथ में ख़राब हो जाता था। और ये किस लिए होता था वो भी जानना ज़रूरी है, क्योंकि जब आप दोस्तों ये डायोड को फिटिंग करते हैं या डायोड का जब आप वैल्यू चेक करते हैं उस टाइम हम लोगों को थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है। जब आप इस डायोड का वैल्यू चेक कर रहे हैं, अगर एक डायोड का वैल्यू 633 बता रहा है तो ज़्यादातर ये तीनों डायोड को आपको 633, 633, 633 का ही लगाइएगा। और इस जगह पे भी आपको 633 अगर वैल्यू बता रहा है तो जो आपका छः को डायोड है, छः डायोड का वैल्यू अगर सेम लगाइएगा तो बहुत लॉन्ग लाइफ चलेगा, जल्दी आपका डायोड ख़राब नहीं होगा। और एक डायोड आप 630 का लगाए, एक आपका 433 का लगाए, एक आप 533 का लगाए, ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, एक डेढ़ महीने के अंदर में देखिएगा डायोड दोबारा ख़राब हो जाएगा। और बहुत से फ्रेंड का ये भी डाउट रहता है कि magnet panel में छोटा छोटा डायोड है इसीलिए हमारा ज़्यादा ख़राब हो जाता है, और अगर इस डायोड को बड़ा बड़ा कर देंगे तो हमारा जल्दी ख़राब नहीं होगा।
ये भी एक पॉइंट वाली बात है आप लोगों का। लेकिन ज़्यादातर ये जो 41 या 71 एम्पियर का डायोड रहता है ये ज़्यादा ख़राब भी होता है। कब ख़राब होता है? ज़्यादातर देखिएगा magnet panel में अगर आपका शॉर्ट सर्किट होता है तब, लेकिन अगर आप इलेक्ट्रोमैग्नेट में काम कीजिएगा तो उसमें अगर 71 का डायोड है या 150 एम्पियर का है या 41 का डायोड है, लेकिन जल्दी ख़राब नहीं होता है। किस लिए? ये जो छः गो डायोड है, छः डायोड में आपका फ्यूज लगा हुआ रहता है, ठीक है। और जब आपका एक डायोड कोई कारण से ख़राब होगा तो पर्टिकुलर इसमें जो आपका फ्यूज लगा हुआ है एक ही फ्यूज कटेगा और एक ही डायोड आपका ख़राब होगा, बाकी पाँच गो आपको सही रहेगा। लेकिन जब आप चेक कीजिएगा तब तो आपको खोल के तीनों डायोड चेक करना है, चाहे आपका ये गो ख़राब रहे या आपका दो गो ख़राब रहे। एक साइड का अगर आप नेगेटिव साइड का चेक कर रहे हैं तब भी आपको चेक करना ही पड़ेगा। और चेक करने के लिए ज़्यादातर ये जो थ्रेड वाला पोर्शन रहता है इस साइड हम लोग ज़्यादातर नहीं खोलते हैं। ये जो पूंछ वाला रहता है, ये पूंछ वाला साइड में हम लोगों का नट बोल्ट रहता है, इसी साइड का हम लोग खोल के चेक करते हैं। और चेकिंग प्रोसेस जो एक नंबर में मैं बताया हूँ एकदम सेम टू सेम रहता है। तो दोस्तों ये हमारा 415 वाला जो डायोड का ब्रिज रहता है इसका चेकिंग हो गया। और जब आप ये जो ISC कंपनी का magnet panel में काम कीजिएगा और ये जो 415 volt by 230 volt power rectifier modular diode का जो ब्रिज है, ये जो मैं बना के रखा हूँ यही सेम टू सेम आपको मिलेगा। अभी इसको चेक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अगर ये जो आपका मॉड्यूलर है R M one, R M two और आर एम थ्री, ये सबका जो चेकिंग है, चेकिंग आपका सेम है। और ये जो तीनों है आर एम थ्री तक, आप इसको नीचे पे भी, मतलब magnet panel में अगर मान लीजिए कि लगाने से पहले आपको चेक करके देखना है कि ये हमारा सही है या ख़राब है। देखिएगा कभी-कभी नया आता है, नया पे भी आपका ख़राब रहता है। magnet panel में आप गए, चेंज किए, उसके बाद काम नहीं कर रहा है, तो नया जहाँ से आया है वहीं से आपका ख़राब आया है। और आपको थोड़ा टेंशन क्या हो जाएगा कि अभी तुरंत लगाए हैं और तुरंत ख़राब हो गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये भी जल्दी आपका ख़राब नहीं होता है और ज़्यादातर ख़राब होता है शॉर्ट सर्किट में ही। तो नीचे में जब आपका रहेगा उसी टाइम आपको चेक करना है। किस तरह से चेक करना है, जो आपका आर वाई बी सप्लाई है, मतलब ये जो हमारा आर वाई बी सप्लाई है, ये R Y B supply modular में इनपुट सप्लाई देने के लिए एक एम सी बी आपको लेना है और एम सी बी दे के आर, वाई और बी मॉड्यूलर में सप्लाई देना है। और इस पर भी आपका लिखा हुआ रहता है, देखिएगा इनपुट और आउटपुट। इनपुट में तो आपको क्लीन समझ में आएगा, यह हमारा तीनों फेज का सप्लाई देना है क्योंकि तीन पॉइंट आपका बना हुआ रहता है और डीसी वाला में दो ही एगो पॉइंट बना हुआ रहता है। तो ये बहुत आसान तरीका से चेक हो जाता है। और चेक जब कीजिएगा तो आर वाई बी सप्लाई दे दिए, इस जगह पे भी मल्टीमीटर में एसी वोल्ट में एक बार चेक कर लीजिएगा कि आपका वोल्टेज ठीक से आ रहा है या नहीं आ रहा है। कब चेक कर लीजिएगा, जब आपका magnet panel में फिटिंग रहेगा उस टाइम, या नीचे में जब रहेगा उस टाइम भी आप चेक कर लीजिएगा, तब क्या होगा आपके अंदर में कुछ भी डाउट नहीं रहेगा। तो चाहे आप नीचे चेक करिए या magnet panel में चेक करिए, इस जगह में आपका 415 वोल्ट आ रहा है, इस जगह में आप एक बार बाल फोल्डर से भी चेक करना है। कभी-कभी क्या होता है, ये जो फेज सप्लाई है कोई कारण से एक फेज आपका ठीक से नहीं आ रहा है, तब भी क्या होगा, माल ठीक से नहीं पकड़ेगा। अगर कभी कल एक फेज कटने के बाद माल पकड़ता भी है लेकिन थोड़ा सा कम पकड़ेगा। और इसका जो कंट्रोल का वीडियो बना के आप लोगों को समझाऊंगा, उसको देखने के बाद आप लोगों को लगेगा कि माल पकड़ेगा ही नहीं, क्योंकि इसका जो ट्रांसफार्मर है इस पर आपका दो गो टैप काम करता है, एगो 185 वाला और एगो 130 वाला। और इसके ऊपर भी देखिएगा जो कंट्रोल का वीडियो बनाएंगे तो और डाउट आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा 415 वोल्ट दे दिए और इस जगह में अगर आपका 230 वोल्ट मिल रहा है तब आपको समझना है कि ये जो हमारा आर एम वन है मॉड्यूलर, जो पावर रेक्टिफायर मॉड्यूलर है, ये हमारा सही है। अगर 230 वोल्ट आपको इस जगह में नहीं मिलेगा तो आपको समझना है ये हमारा ख़राब हो गया है। इसको आप magnet panel पे भी चेक कर सकते हैं और नीचे में खोल के लाके भी चेक कर सकते हैं, जब नया आता है उस टाइम भी आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आपका 230 वोल्ट वाला चेकिंग, 415 वोल्ट वाला चेकिंग और जो आपका मॉड्यूलर डायोड है इसका चेकिंग और पावर रेक्टिफायर का डायोड का चेकिंग, इसके ऊपर कुछ भी डाउट नहीं रहना चाहिए, क्योंकि इसके बाद जो मैं ये पावर सर्किट और कंट्रोल सर्किट के बारे में बताऊंगा तो उस टाइम भी मतलब नेगेटिव कमेंट भी नहीं आना चाहिए कि हमको मॉड्यूलर कैसे चेक करना है, डायोड किस तरह से चेक करना है, मतलब अंदर में कुछ भी बिल्कुल भी डाउट नहीं रखना है। और ये जो डिस्चार्ज डायोड है इसको भी आप बहुत आसान तरीके से चेक कर सकते हैं। किस तरह से आपको चेक करना है इसका देखिएगा तीन गो पॉइंट रहता है और मल्टीमीटर में जिस तरह से मैं आपको इस जगह में बताया हूँ चेकिंग, सेम टू सेम वही प्रोसेस में आप चेक कर सकते हैं। इसके लिए कुछ भी डाउट नहीं रखना है। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं इसी टाइप का कंटेंट बनाता रहता हूं और जितना हो सके मैं आप लोगों का हेल्प करता हूं। नमस्कार, जय हिंद।